नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक। एक सुंदर सी मेल हथेली है, पुरुष हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। निश्चित तौर पे आप खुद देख लीजिएगा, आपकी हथेली का जो आकार है पूरी तरह से आयताकार है। एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, एक जिज्ञासा प्रवृत्ति का व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। करियर का अगर हम मामला देखते हैं तो मस्तिष्क से कार्य करने वाला करियर ज़्यादा सुटेबल रहेगा, या जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता है उसमें जो है सफलता की प्राप्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। सकारात्मक सोच हमेशा हावी रहेगी, नकारात्मकता हावी नहीं होने देगी। और एक जिसको कहते हैं ना कि सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व, ये आपका हमेशा बना रहेगा। हाँ, एक चीज जरूर है कि आपकी जो कर्म की उंगली है ये पूरी तरह से शनि की, ये सूर्य की तरफ झुकी हुई दिखाई दे रही है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलती है और ये कंटिन्यू जारी रहेगा। किसी भी चीज़ में सफलता पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम की आवश्यकता रहेगी। दूसरी बात अगर हम देखते हैं यहाँ पे, सबसे पहले हमारी नज़र आपकी हृदय की लकीर पे पड़ रही है। आपकी हृदय की लकीर सीधा निकल करके देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये बहुत श्रेष्ठ है। ये बता रहा है कि केवल आप अपने हित और अपने परिवार के हित के लिए नहीं सोचते हैं, बल्कि सबके लिए सोचने वाले व्यक्ति हैं आप। हाँ, नॉलेज आपके बहुत ज़्यादा है, बुद्धिमान व्यक्ति है, तेजस्वी व्यक्ति है। प्रेम के मामले में बहुत ज़्यादा श्रेष्ठता आपके अंदर है। आप कभी भी दिखावे के लिए प्रेम नहीं करते हैं। आप जिसको भी प्रेम करते हैं अंतःकरण से, हृदय की गहराई से प्रेम करने वाले व्यक्ति हैं। लेकिन स्वाभिमान की भावना भी आपके अंदर है। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है। एक बात निश्चित है, आने वाले समय में ये योग बता रहा है बृहस्पति महाराज की कृपा से आप अपने जीवन में चाहे जिस भी प्रकार से हो, चाहे आप आने वाले समय में व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में आने वाले समय में श्रेष्ठ सफलता आप श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करेंगे, ये यहाँ पे बता रहा है। और खासकर जीवन काल का छियालीसवां वर्ष, जीवन काल का फोर्टी नाइनवां वर्ष और जीवन काल का छप्पनवां वर्ष, जीवन काल का छियालीसवां वर्ष फोर्टी सिक्स, जीवन काल का उनपचासवां वर्ष फोर्टी नाइन और जीवन काल का छप्पनवां वर्ष फिफ्टी सिक्स। ये तीन विशेष वर्ष आपके लिए कोई ना कोई बहुत बड़ी तरक्की के मार्ग लेके आएँगे। आप उस समय बिल्कुल क्रिएटिव रहे, चीज़ों को पहचाने, आगे बढ़े, जीवन में बहुत उछाला जाएगा। पूरी तरह से जीवन को बदलने की क्षमता इन्हीं वर्षों में है। बहुत बड़ा लाभ लेके आएँगे, निश्चित रूप से आप इसमें सफलता की प्राप्ति करेंगे। अभी की स्थिति देखिएगा, बृहस्पति जी पूरी तरह से शनि की तरफ झुके हुए हैं। परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रह सकती हैं, या आप देखेंगे हृदय की लकीर को यहाँ पे बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं, छोटी-छोटी। ऐसे में व्यक्ति रिश्ता नहीं बना पाता है। रिश्ते की तरफ से जो है किसी भी प्रकार से वो प्रोफेशनल हो, पारिवारिक हो, जो है कुटुंब का हो, किसी भी प्रकार का रिश्ता हो, उसको लेके थोड़ा मानसिक परेशानियाँ रहती हैं। और फिर वो मानसिक परेशानियाँ हथेली में पूरी तरह से जो है उलझन की स्थिति पैदा करती है। बहुत सारी लकीरें हैं। मनी भावुकता ज़्यादा है, किसी को पैसा दे दिया और वो पैसा फंस गया और उसकी तरफ से जो है तनाव की स्थिति, उलझन की स्थिति पैदा हो गई। तो थोड़ा सा जो है आपको बृहस्पति को ठीक करना है और सभी ग्रहों को एक सीध में लाना है। दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको करना है तो चीजें बहुत बेहतरीन होगी। और दूसरा क्या करना है आपको कि लक्ष्मी का उपाय करना है। ये चीजें अगर आप करते हैं निश्चित ही आपको फायदा होगा। अब एक चीज देख लीजिएगा, ये चंद्रमा है, ठीक, इस चंद्रमा से निकलकर एक रेखा इस तरह से जाती हुई शनि पे जा रही है इस प्रकार से, लेकिन अभी इसमें एक त्रिकोण बन रहा है, एक रेखा यूँ जा रही है, एक रेखा यूँ जा रही है, तो ठीक है, कोई बुरा नहीं है। ये बता रहा है कि जीवन काल के छियालीसवें वर्ष से, 46 ईयर से कहीं ना कहीं भाग्योदय की स्थिति आपकी हथेली में है। अचानक जीवन में तरक्की के योग बन रहे हैं, व्यवसाय के योग बन रहे हैं। कहीं ना कहीं आप नौकरी के साथ साथ जो है व्यवसाय में कदम रखेंगे और धीरे धीरे आपको अपने वाहन का सुख प्राप्त होगा। निश्चित रूप से देखिएगा आप, चाहे आपके पास एक भी वाहन नहीं है, आपको वाहन का सुख प्राप्त होगा छियालीसवें वर्ष के बाद से।
अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख आप प्राप्त करेंगे अपने जीवन काल में। ये होना ही होना है, ये मोहर लगी हुई है। अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख आपको जीवन काल में इसका भोग करेंगे। तीसरी बात है, अपने व्यापार का सुख आपको मिलेगा, चाहे अभी तक नहीं मिला होगा, लेकिन आपको अपने व्यापार का सुख प्राप्त होगा। लेकिन पार्टनरशिप में अगर करेंगे तो धोखा खाएँगे, पार्टनरशिप में करेंगे धन हानि होगी और उससे उबरना मुश्किल होगा, तो इंडिविजुअल करें। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ पे आप देखेंगे एक त्रिकोण बना हुआ है। धर्म और अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी, इसके तह तक जाने की क्षमता बढ़ेगी, मानी आध्यात्मिक क्षमता में वृद्धि होगी। अपने को पहचानने की क्षमता अपने अंदर उभर कर आएगी। और यहाँ पे देखिएगा ये चिन्ह बन रहा है, ये बता रहा है कि रहस्यमयी विद्याओं की तरफ भी जो है आकर्षण होगा, उसका नॉलेज भी अच्छा खासा आपको रहेगा, चाहे जन्म कुंडली का हो, चाहे हस्तरेखा का हो, चाहे मंत्र तंत्रों का हो, ये चीज बनी रहेगी। अब यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, यहाँ से ध्यान से आप देखेंगे तो आपकी हथेली में एक रेखा इधर आ रही है, एक रेखा इधर से जा रही है जीवन काल के 49 ईयर में, और ये रेखा यहाँ पे एक त्रिकोण जो है बनाने की स्थिति में है। तो 49 ईयर में कहीं ना कहीं अगर व्यापार कर रहे होंगे तो उसमें आपको बढ़ोतरी मिलेगी। और उसके बाद जो है ये त्रिकोण बता रहा है कि कहीं ना कहीं जो है धन का जो मामला है वो जबरदस्त रहने वाला है। जो आर्थिक संपन्नता है वो बढ़ने वाली है और जो आपकी प्रसिद्धि है वो एकाएक कहीं ना कहीं जो है समाज आपको जानने बैठ जाएगा। इस प्रकार की स्थिति आपकी आने वाली है। अब यहाँ पे देखते हैं, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में रहने वाली है। ईश्वर में जबरदस्त विश्वास रहेगा, अपने आराध्य के प्रति पूरा समर्पण रहेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता हासिल होगी। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इस तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा लगातार बनी रहेगी। अभी ये दोनों बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी है। वर्तमान में धन और यश दोनों की भूख है। पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन में मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है।
ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त बनी रहेगी। ये इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है। तो आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स है उसमें वृद्धि होगी। अपने बलबूते पर कुछ करने वाला व्यक्तित्व तो निखर कर आएगा। और व्यापार में जाएँगे तो अच्छे व्यापारी बनेंगे, लेकिन छियालीसवें वर्ष से पहले व्यापार नहीं है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अगर नौकरी करेंगे तो कहीं ना कहीं जो है अच्छे पद की ओर ये इशारा कर रहा है। और जीवन में उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति आप बनेंगे। ये आपकी हथेली यहाँ पे स्पष्ट तरीके से कहते हुए दिखाई दे रही है। अब चलते हैं आपका जो है अंगूठा आपका बता रहा है, देखिएगा जल्दबाजी में और भावनाओं में आके कोई भी निर्णय मत ले, करियर और धन के मामले में विशेषकर। अगर ये आप निर्णय ले लेते हैं तो कहीं ना कहीं मन का संघर्ष, मानसिक स्थिति का जो संघर्ष है वो बढ़ जाएगा। उतना शारीरिक रूप में प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन मानसिक रूप में जबरदस्त प्रभाव पड़ेगा। उलझन की स्थिति बढ़ जाएगी और इससे शारीरिक विकार भी उत्पन्न हो सकते हैं। तो जो भी डिसीजन है भावनाओं में बह करके और जल्दबाजी में कभी भी मत ले, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये दूसरा बता रहा है कि देखिएगा जो आपका बुढ़ापे का समय है, छप्पनवें वर्ष के बाद का समय, वो एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन स्थिति यहाँ पे लाता हुआ दिखाई दे रहा है। कुल मिला के बात करें कि कर्म इस प्रकार से कर रहे हैं आप कि आपका बुढ़ापा एक दिव्यता की तरह, एक भव्यता की तरह गुजरेगा। मस्तिष्क रेखा, बौद्धिक स्तर बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा है, लेकिन अभी बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं। हथेली में चाहे लाखों आए, चाहे करोड़ों आए, चाहे अरबों आए, धन का सही से संचय नहीं हो पाएगा। दस रुपये आएगा तो बीस रुपये निकल भी जाएगा। भले ही कर्जे की स्थिति ना भी रहे, लेकिन तो भी जो धन का संचय होना चाहिए था वो धन का संचय नहीं दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे करें तो जीवन की रेखा सीधा इस तरह आ रही है। जीवन में जो अस्थायित्व है वो ऐसे लोगों को कम मिलता है, प्रैक्टिकल बात है। और दूसरी बात है कि ऐसे लोगों की जो उन्नति होती है, जो तरक्की होती है, जन्म स्थान से दूर ज़्यादा होती है। जन्म स्थान में रहकर ये लोग बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं कर पाते हैं।
लेकिन कितनी ही बड़ी सफलता ये पाए, उत्कृष्टता ये पाए, उसके पीछे संघर्ष और उतार चढ़ाव जरूर रहता है। कई बार अस्थिरता का सामना भी ये लोग करते हैं, लेकिन कर्म श्रेष्ठ करते हैं। अंत में एक दिव्य आत्मा की तरह, एक संत आत्मा की तरह, एक परब्रह्म स्वरूप जैसी आत्मा की तरह ये लोग श्री हरि के चरणों में जगह पाते हैं। परिनिर्माण जिसे कहते हैं, मोक्ष जिसे कहते हैं, मुक्ति जिसे कहते हैं, इन लोगों को मिलती है एक्चुअल रूप में, क्योंकि इनके कर्म हमेशा इनके साथ लगे रहते हैं। सत्कर्म अगर हम कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। यहाँ पे एक सुंदर सी चीज देखिएगा, एक रेखा यूं आ रही है, एक रेखा यूं आ रही है और यहाँ पे बहुत बड़ी मछली बन रही है। एक इधर आ रही है, एक इधर आ रही है, दो दो मछलियां हैं। निश्चित तौर पे ये मछलियों पे केतु का प्रभाव सीधा सीधा पड़ रहा है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत ज्यादा विकास कर लेंगे। अपने को पूरी तरह से जान लेंगे कि मेरा जन्म किस लिए हुआ है, मेरा जन्म लेने का सही अर्थ क्या है, मेरे जन्म लेने का कारण क्या है, मैं क्या करने इस जीवन में आया हूं। आत्म साक्षात्कार के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे अध्यात्म में और धर्म में बहुत ज़्यादा रुचि बढ़ जाएगी। आभास होगा कि वास्तव में ईश्वर आसपास है। ऐसी क्षमता भी आ सकती है कि बात तक कर, कर सकते हैं। भविष्य में क्या घटना घटने वाली है आभास पूरी तरह से पहले हो जाएगा, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही घटना हो, लेकिन आभास बहुत जल्दी हो जाएगा। ये आपकी हथेली स्पष्ट रूप से कह रही है और यात्राओं का लाभ भी ये दिखा रही है कि आने वाले समय में यात्राओं का जबरदस्त लाभ मिल सकता है। रेखा इधर को भी है। लापरवाही के गुण तो रहेंगे, लेकिन आने वाले समय में विशेषकर 49 की एज से दूसरों का सहयोग अचानक बहुत बड़े रूप में मिलने बैठ जाएगा। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर है, इसका आभास मिलने बैठ जाएगा। आपके अंदर जो प्रतिभा छुपी हुई है, जो तीव्र बुद्धि छुपी हुई है, एकाएक वो चीजें उभर कर आ जाएंगी। जो आपके अंदर सोचने समझने की शक्ति विशेष रूप से मौजूद है, वो शक्ति कहीं ना कहीं दिव्यता प्रदान करेगी।
और आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा और जमीन जायदाद से भी अच्छा खासा लाभ आपको कहीं ना कहीं मिल पाएगा। ये स्पष्ट तरीके से बता रही है। यहाँ पे बहुत सारी ये भी लकीर बता जा रही है। आने वाले समय में कहीं ना कहीं जो आयु है आपकी, वो एक सुंदर स्थिति में रहेगी, सफलता मिलेगी ही मिलेगी। और व्यवसाय करेंगे, और विशेषकर ये रेखा, ये 49 से नहीं, ये छप्पनवें वर्ष के बाद से कह रही है कि छप्पनवें वर्ष के बाद से आपके व्यवसाय में विशेष प्रकार की तरक्की मिलने वाली है। व्यक्ति वाणी को बेचेगा, यानी बोलने के ढंग के कारण उसके बाद जीवन में जबरदस्त धन कमाएगा। लेकिन एक कमी भी रहेगी स्वास्थ्य के मामले में। जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, जो पेट की परेशानियां हैं, वो विकार कहीं ना कहीं उभर सकें सकते हैं, उनसे थोड़ा सा परेशानी रहेगी स्वास्थ्य के मामले में, ये भी एक्चुअल है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी, लेकिन रहेगी। और कई बार भावुकता भी आएगी जीवन में, इमोशनली भी थोड़ा परेशान हो सकते हैं, इसकी संभावना भी बनी रहेगी। चलो, ये छोटी मोटी चीज़ें हैं। यहाँ पे अगर देखें, आपका केतु स्पष्ट कह रहा है, देखिएगा, आपको अपने परिश्रम से ही, अपने पराक्रम से ही श्रेष्ठ सफलता हासिल होगी। किसी के लेने देने से नहीं, किसी के मदद करने से नहीं, स्वयं के परिश्रम और स्वयं के पराक्रम से श्रेष्ठ सफलता आप अर्जित करेंगे, बस अपने बलबूते पे। शुक्र का पर्वत थोड़ा सा नुकीला टाइप का हो गया है, सब कुछ दे तो रहा है, लेकिन क्या है, थोड़ा मानसिक परेशानियों को ऐसे में ये देता है। और जो वास्तविक सुख है व्यक्ति के जीवन का, उसको भोगने में परिस्थितियों को आगे खड़ा करता है। इसके लिए क्या करना है, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया है, प्रॉपर तरीके से वो ध्यान क्रिया करेंगे तो निश्चित ही आपको अच्छा लाभ इससे प्राप्त होगा। आपका निम्न मंगल बहुत सुंदर है, आपका उच्च मंगल बहुत सुंदर है, देखिएगा कैसा भी स्थिति रहे, लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो आपका जो पराक्रम है वो जबरदस्त रहने वाला है, आपका जो एनर्जेटिक स्वभाव है वो जबरदस्त रहने वाला है। इसका आपको आने वाले समय में सामाजिक दायरे में जबरदस्त फायदा मिलेगा, इस बात की ओर जो है ये संकेत कर रहा है। बृहस्पति शनि की तरफ झुका है, परिवार को लेकर कुछ चिंताएं कुछ समय तक रह सकती हैं।
और इससे दो रेखाएँ जा रही है। अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप की क्वालिटी भी बहुत अच्छी रहेगी और बृहस्पति सुंदर है। तो कुछ खास क्षेत्र हैं आने वाले समय में। अगर नौकरी कर रहे हो तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र। अगर इन क्षेत्रों में काम कर रहे होंगे तो इनमें आने वाले समय में तरक्की मिलने की संभावना ज़्यादा रहेगी, कामयाबी मिलने की संभावना ज़्यादा रहेगी। और विशेषकर छियालीसवें वर्ष से अपने काम की ओर अगर कदम बढ़ाते हैं और विशेषकर इन क्षेत्रों में बढ़ाते हैं, जैसे अगर अच्छे पढ़े लिखे हैं तो टीचिंग वगैरह दे सकते हैं, कोचिंग सेंटर वगैरह खेलें तो इसमें ज़बरदस्त फायदा होगा। या ऑनलाइन अगर कोई पढ़ाई वगैरह कर, करते हैं, किसी संस्थान से जुड़ते हैं, या अपना ही कोई यूट्यूब वगैरह चैनल आप स्टार्ट करते हैं तो इसमें ज़बरदस्त लाभ होगा, ठीक है ना। या कुछ भी करते हैं इन क्षेत्रों में, जो क्षेत्र मैंने गिना ये बृहस्पति से संबंधित, तो ज़बरदस्त लाभ आपको प्राप्त होगा, बड़ी कामयाबी आपको प्राप्त होगी। शनि की स्थिति देखिए, वर्तमान में देखिए, यहाँ पे बहुत ज़्यादा शनि बैठ गया है। जब शनि इस प्रकार से बैठता है तो व्यक्ति इस्तेमाल होता है, लोग अपना काम निकाल लेते हैं, उसके बाद जो है धोखा देने की संभावना ज़्यादा रहती है, मानी व्यक्ति इस्तेमाल होता है। और ये यहाँ पे इस तरह से है तो बेवजह की चिंताएँ ये देता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा करता है जिसके कारण तनाव की स्थिति बनी रही और लगातार व्यक्ति जो है मानसिक कष्ट से जूझता रहे। कार्यों में जो है बेवजह जो है अड़चने आए, बेवजह की परेशानियाँ आए, लगातार सोचने पे व्यक्ति मजबूर हो, लगातार मानसिक परेशानी व्यक्ति झेलता रहे ये और व्यक्ति इस्तेमाल हो, धोखा खाए चीजों में, शनि इस रूप में बैठा हुआ है। सबसे पहले आपको शनि की ही पूजा करनी है, ये मैं दे दूँगा आपको। यहाँ पे देखें तो दो रेखाएँ हैं, जबरदस्त उभर रही है। दो रेखाएँ होने पे यश की प्राप्ति होती है। निश्चित ही आने वाले समय में सूर्य के कारण यश मिलेगा, संतान सुख मिलता है। अगर परिवार में बच्चे हैं, चाहे बच्चियाँ हैं चाहे बच्चे हैं, उनकी तरफ से सुखद सुख बुढ़ापे में मिलेगा, संतान का सुख, परिवार का सुख और विपुल संपत्ति की प्राप्ति यहाँ पे दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं जो है एक लग्जरी जीवन आपका उभर कर आएगा। अभी ये गड्ढा युक्त है, आपको भी मालूम है, हर वीडियो में बताता हूँ सूर्य के लिए। अगर सूर्य गड्ढा युक्त है तो यकीन मानिएगा प्रैक्टिकल रूप से कुछ घटनाएँ घटेंगी ही। आप लाख प्रयास कर लें, लेकिन आपके प्रयास पूरी तरह से सफल नहीं होंगे। ये सूर्य की निशानी है। सूर्य अगर खराब है तो आपके द्वारा जो प्रयास किए जाते हैं वो पूरी तरह से सफल नहीं हो पाते हैं। आपके अंदर जो क्वालिटी होती है, जो योग्यता होती है, वो चीज़ें उभर कर नहीं आती हैं, निखर करके नहीं आती हैं। ऐसी स्थिति में जब सूर्य कमजोर हो, आप जो मेहनत करते हैं, जो परिश्रम करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पाता है। एक सहजता से, एक सरलता से व्यक्ति को रास्ता नहीं मिल सकता है। ऐसी स्थिति में आप कितना भी कुछ दिखावे के लिए हो जाएं, लेकिन आपकी आर्थिक स्थिति उस रूप में नहीं होती है जिस रूप में होनी चाहिए। ऐसे में व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाता है, वो नाम और यश नहीं हो पाता है, वो ब्रांड बनकर व्यक्ति नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगाकर व्यापार में गया था। ऐसे में व्यक्ति नौकरी कर रहा हो, नौकरी करता है, ठीक ठाक चलती है, लेकिन वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। क्यों? क्योंकि सूर्य इस प्रकार से होता है तो ये साफ बताता है कि आपकी जो शारीरिक चक्र है वो सूर्य के चक्रों के साथ बिल्कुल भी तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं शारीरिक स्वास्थ्य, जीवन की वास्तविक खुशहाली, जीवन का उत्साह, जीवन की ऊर्जा, इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ रही है। ये चीज़ें बिखरी हुई हैं, क्या करना चाहिए? ऐसे लोगों को सूर्य की पूजा करनी चाहिए और उसमें भी सबसे बड़ी चीज़ है दिव्य सूर्य क्रिया, जो प्रैक्टिकल रूप से की जाती है। अगर ये करते हैं तो धीरे धीरे सूर्य आपके शरीर, शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाएंगे और इसका असर जीवन के तमाम आयामों में पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन निश्चित रूप से सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की खुशहाली हो, चाहे उत्साह हो, चाहे ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। तो मैं दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य पूजा दे रहा हूँ, आप विधिवत तरीके से करें, निश्चित ही लाभ होगा। अब यहाँ पे देखिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, साफ सुथरी खड़ी रेखाएं बुध पर्वत पे। व्यक्ति सेवा भावी है, दो चार भाषाओं का ज्ञाता है, व्यक्ति को व्यापार की अच्छी समझ है, व्यक्ति की वाणी की शक्ति बहुत सुंदर है, व्यक्ति अंदर से बहुत ज़्यादा कोमल है, छल कपट से बहुत ज़्यादा दूर है, परोपकार की भावना व्यक्ति के अंदर जबरदस्त है। ये बहुत अच्छी चीजें हैं। हाँ, व्यक्ति के पास बुढ़ापे तक अपने हाथ का कमाया हुआ पैसा रहेगा, संघर्ष नहीं रहेगा जीवन में बुढ़ापे काल में विशेषकर। लेकिन अभी बुध क्या है, कमजोर स्थिति में है। ऐसे में अगर व्यक्ति व्यापार में जाता है तो व्यापार में फायदा नहीं होता है। व्यक्ति की वाणी की शक्ति कितनी भी अच्छी हो, उसका प्रभाव उस रूप में नहीं रह पाता है और व्यक्ति की आर्थिक स्थिति उस प्रकार की नहीं रहती है जिस प्रकार की होनी चाहिए। क्या करना चाहिए? मैंने बुध के बारे में पहले के वीडियो में भी बहुत सारी चीजें बताई है। ऐसे लोगों को हरी सब्जी है, हरी दालें हैं, हरे फल हैं, खाने में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए। सुबह उठ करके ब्रश करने के बाद कुछ दिन दो पत्ती तुलसी का सेवन करना चाहिए खाली पेट। नहाने के बाद अगर एलर्जी नहीं है तो चंदन की खुशबू वाला परफ्यूम लाना चाहिए, इत्र नहीं परफ्यूम। और तीन महीने तक नहाने के बाद थोड़ी सी मात्रा में उस परफ्यूम को डालना चाहिए। एक हरा रुमाल अपनी जेब में या अपने ऑफिस के बैग में रखना चाहिए, उसका यूज न करें। और गायत्री महामंत्र का यथाशक्ति पाठ बोल बोल कर बिना माला जपे सुबह और शाम करना चाहिए। तीन महीने तक अगर आप इस वैज्ञानिक क्रिया को करते हैं तो निश्चित रूप से आप देखेंगे तीन महीने के बाद ये आपके पूरे व्यक्तित्व को बदल कर रख लेगा और आपकी चीज़ों को जो है एक उत्तम स्थिति में लाके खड़ा कर देगा। तो ये खान पान पे ध्यान रखें और चीज़ों को थोड़ा ठीक रखें तो बहुत अच्छी स्थिति में व्यक्ति अपने जीवन को ला सकता है। चंद्रमा की स्थिति देखें तो धीरे धीरे इसमें बहुत बड़ा सुधार हो रहा है। स्पष्ट रूप से कह रहा है कि आने वाले समय में आप मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। एकाएक कुछ ऐसा घटित होगा कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। शरीर में कुछ कारणवश अगर समस्या हो भी जाए फिर भी मन मजबूत रहेगा और शरीर का हार्मोनल सिस्टम ज़्यादातर बढ़िया रहेगा और कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी बढ़ेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, छल कपट से दूर रहेंगे, सकारात्मक सोच आपकी ज़्यादा बनी रहेगी। इस और जो है ये इशारा कर रहा है।
देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको ज़बरदस्त लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।